हेलो दोस्तों, क्या आप yono SBI में आप जब लॉगिन करने जाते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप अपना एमपिन डाल के लॉगिन करते हैं या फिर यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करते हैं, तो आपके सामने भी इस तरीके का एरर आ रहा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, using your internet banking credential and change your login password. दोस्तों अगर आपके भी yono ऐप में इसी तरीके का प्रॉब्लम है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, अगर आपको नहीं पता है तो आज आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिएगा, फिर आपको ये समझ में आ जाएगा कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सिंपली दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, आप अपने yono ऐप को थोड़ा सा इस तरीके से दबा के रखेंगे। जैसे आप इस तरीके से प्रेस करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का ऊपर में ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे ऐप इन्फो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पे स्टोरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों सबसे नीचे में आप देखेंगे तो यहाँ पे क्लियर डाटा का ऑप्शन है, सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इतना कर देते हैं तो यहाँ पे आपका जो डाटा है क्लियर हो जाएगा। आपको सिंपली बैक आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे आपको लिखना है SBI। SBI लिख के यहाँ पे सर्च करेंगे तो दोस्तों आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लिखा हुआ है State Bank of India. Simply आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने इस तरीके का एक पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है पर्सनल बैंकिंग। सिंपली आपको यहाँ पे इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का एक पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे ऊपर में जो कंटिन्यू टू लॉगिन का ऑप्शन है, सिंपली आपको यहाँ पे कंटिन्यू टू लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये जो कैप्चा दिया गया हुआ है इस कैप्चे को इस बॉक्स में डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों जैसे ही लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे ऊपर में आपको एक नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं लिखा हुआ है your internet banking password has been expired, please change your password. तो दोस्तों यहाँ पे आपको जो पुराना पासवर्ड है उसे चेंज करने के लिए बोला जा रहा है। तो सिंपली आपको यहाँ पे अपना पुराना पासवर्ड इस बॉक्स में डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे न्यू लॉगिन पासवर्ड में आपको यहाँ नया पासवर्ड बना लेना है और नीचे में आपको यही पासवर्ड को री एंटर कर देना है, जो आपने नया पासवर्ड बनाया है वापस से इसमें डालना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है वन टाइम पासवर्ड। तो दोस्तों आपके अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल नंबर पे एक OTP जाएगा, उस OTP को इस बॉक्स में डाल देना है।
दोस्तों अगर उस मोबाइल नंबर पे रिचार्ज नहीं है तो दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे OTP नहीं जाएगा। अगर आपके पास एक बार में OTP नहीं जाता है तो सिंपली आपको यहाँ पे click here to resend OTP पे क्लिक करके दोबारा से OTP मंगा लेना है और OTP को यहाँ पे डाल के सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों OTP डाल के सबमिट करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ पासवर्ड चेंज सक्सेसफुल। तो दोस्तों आपका इंटरनेट बैंकिंग का जो पासवर्ड है वो इस तरीके से चेंज हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको वापस से yono SBI को ओपन कर लेना है। जैसे ओपन करेंगे तो आपसे एक परमिशन मांगेगा, तो सिंपली आपको इसे अलाउ कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके का दो ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे एग्जिस्टिंग SBI customer इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करेंगे तो फिर से आपको यहाँ पे अलाउ मांगेगा, तो सिंपली आपको यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे सेलेक्ट सिम का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों आपके अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है आपको उस मोबाइल नंबर को सेलेक्ट कर लेना है। सिम 1 में है या सिम 2 में है। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा सिम 1 में है तो मैं सिम 1 को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको वेट कर लेना है। यहाँ पे आपको बता दूं कि आपके मोबाइल नंबर पे रिचार्ज होना चाहिए, नहीं तो आप अपने yono SBI को लॉगिन नहीं कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे यूज़र नेम डालना है। उसके बाद जो आपने नया पासवर्ड बनाया है उस पासवर्ड को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे जो OTP गया है उस OTP को यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक ब्लू टिक देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको एम पिन सेट करने के लिए बोला जा रहा है, तो सिंपली आपको यहाँ पे एक एम पिन जो है 6 अंक का सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे में इसी एम पिन को वापस से डाल देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों एम पिन सेट करके नेक्स्ट करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का एक पॉपअप आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कंग्रेचुलेसन you have successful registered. तो सिंपली आपको इसको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपका yono SBI जो है लॉगिन हो जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा जो yono SBI है वापस से लॉगिन हो चुका है। मेरा यहाँ पे जो प्रॉब्लम था वो ठीक हो चुका है। आप भी अपने yono SBI का प्रॉब्लम इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे।